Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका जो केस है वो refused हुआ है या फिर अप्रूव्ड हुआ है। अगर आपका केस अप्रूव्ड हुआ है फिर तो ये वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपका केस refused हुआ है तो मैं आपको आज बताऊंगा कि आपको कौन से डिसीज़न पे जाना चाहिए। जब हम केस अप्लाई करते हैं, चाहे हम कितने भी अच्छे पेपर लगा लें या कितने भी बुरे लगा लें, हम श्योर नहीं होते कि हमारा जो visa है वो आएगा ही। कई बार ठीक-ठाक पेपर पे भी visa आ जाता है, ठीक-ठाक डॉक्यूमेंट्स, कई बार ठीक-ठाक डॉक्यूमेंट्स, ठीक-ठाक आईटीआर और ठीक-ठाक स्टेटमेंट पे भी visa आ जाता है, और कई बार बहुत अच्छी स्टेटमेंट, बहुत अच्छी आईटीआर और बहुत अच्छे डॉक्यूमेंट्स पे भी visa नहीं आता है। तो visa, जब हमारा visa refused हो जाता है तो कई बार हम डेस्परेट हो जाते हैं, हमें लगता है कि अब हमें क्या करना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ, पहले तो मैं आपको appeal के बारे में बताता हूँ। अगर आपको लगता है आपका केस refused हुआ है और आपको appeal करनी है, और फिर उसके बाद में मैं अपने बारे में बताऊंगा कि अगर मेरा केस इन केस मेरा केस refused हो तो मैं कौन सा डिसीजन लूंगा। बात करते हैं appeal की। अगर आपको लगता है कि आपको अपने केस में जो है वो appeal करनी है तो वो आप तभी कीजिए, appeal आप तभी कीजिए जब आपको लगता है कि आपके डॉक्यूमेंट्स पूरे थे, आपकी आईटीआर अच्छी थी, आपके पास travel हिस्ट्री थी, मतलब आपने कोई भी मिस्टेक नहीं की है और आपका visa जो है, आपका केस जो है वो refused हो चुका है। आपको लगता है कि जो गलती हुई है वो कहीं ना कहीं visa ऑफिसर से हुई है, उनसे कोई मिस्टेक हो गई है आपकी फाइल चेक करते हुए, नहीं तो आपको ये visa मिल ही जाता। तब आप जब इतने श्योर हो कि आपको ये visa मिल ही जाता, उस केस में आप अप्लाई कीजिए। अगर आप appeal करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होता है कि आपको वही डॉक्यूमेंट्स जो आपने वहाँ भेजे हैं, उसके अलावा आपको एक कवर लेटर फिर से लिखना होता है जिसमें अपने बारे में, अपने refusal की डेट के बारे में और refused क्यों हुआ था उसके बारे में, और अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिया जाता है कि आपने कौन सी गलती की है। और वैसे ही आप अपनी साइन या आप बिजनेस करते हैं तो अपने बिजनेस अकाउंट की स्टैंप, वो सब करके आपको भेज देना होता है। जिस एम्बेसी से आपने visa लिया होता है उसी एम्बेसी के refusal लेटर के नीचे वो एड्रेस दिया होता है, वहाँ पे आपको भेजना होता है। ये ज़्यादातर फॉरेन में ही भेजा जाता है। उसके बाद में उन्हें अगर लगता है कि अगर उनकी साइड से कोई मिस्टेक हुई है और आपका जो डिसीज़न है वो चेंज कर देना चाहिए, तो वो चेंज कर देते हैं। अगर उन्हें लगता है कि नहीं, आपने जो वो रीज़न दिया है वो कोई बहुत स्ट्रॉन्ग रीज़न नहीं है जिससे कि आपका चेंज डिसीज़न जो है वो चेंज हो जाए, तो आपके refusal वाले केस को, आपके refusal वाले डिसीज़न को मेंटेन किया जाता है, बरकरार रखा जाता है। अब दूसरा पॉइंट ये कि अगर आपको लगता है कि आपको ये appeal के झंझट में नहीं पड़ना है, आपको फिर से एक फ्रेश केस बनाकर, फ्रेश अपॉइंटमेंट लेकर, फ्रेश अपॉइंटमेंट लेकर आपको फिर से अप्लाई करना है।
तो मैं आपको बता दूं कि कई लोगों के मन में ये भी डाउट होता है कि ये कितने दिन बाद करना चाहिए। जैसे मेरा केस refused होकर आज आया है तो मुझे उसके कितने दिन बाद फिर से अप्लाई करना चाहिए। तो मैं इसमें एक बात बताना चाहूँगा कि ये कोई एक स्पेसिफिक नहीं है, एक क्लियर नहीं है कि आप इतने दिन बाद ही अप्लाई करें या आप तुरंत नहीं कर सकते या तीन महीने तक अप्लाई ना करें। आपको लगता है कि आपने लास्ट टाइम जो है वो ये डॉक्यूमेंट्स मुझसे मिस हो गया, मुझे ये गलती नहीं करनी चाहिए थी, तो आप चाहें तो अपने केस को पंद्रह दिन बाद भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं यही कहना चाहूँगा कि कम से कम नहीं पंद्रह दिन का टाइम लीजिए और आप अच्छा होगा कि आप तीन महीने का टाइम अगर ले लेते हैं। अगर तो आपको लगता है कि आपने कोई डॉक्यूमेंट्स में मिस्टेक कर दी, आप जैसे मैरिड हैं तो आपने अपना मैरिज सर्टिफिकेट नहीं लगाया या आप कोई ऐसा ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स लगाना भूल गए हैं तो आप तुरंत भी अप्लाई कर सकते हैं पंद्रह दस दिन के अंदर ही। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी प्रोफाइल ठीक ठाक है तब refusal आया है तो वेट कीजिए तीन महीने तक और उसके बाद में आप अप्लाई कीजिए और कोशिश ये कीजिए कि आप जिस एम्बेसी से refused हुए हैं उसी में फिर से केस अप्लाई कीजिए। अब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू इस पर कि अगर मेरा केस refused होता है फर्स्ट टाइम, मुझे क्या मैं उसमें appeal करूंगा या मैं फिर से अप्लाई करूंगा? तो मैं तो यही करूंगा कि अब refusal तो लग गया, अब जो दाग था वो पासपोर्ट पे लग चुका है, तो मैं क्या करूंगा उस केस में कि मैं दो तीन महीने का वेट करूंगा और मैं फिर से अप्लाई करूंगा। अगर फिर भी आपको लगता है कि ये वीडियो आपको जो है वो कहीं ना कहीं आप इसमें फंसे हुए हैं, आपको पूरी तरीके से समझ में नहीं आ रहा है, तो व्हाट्सएप नंबर जो है वो मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और उसके बाद में अगर मुझे लगेगा या आपको लगेगा कि आपको कॉल करनी चाहिए तो आप कॉल भी कर सकते हैं। नहीं तो अगर मुझे लगेगा कि आपका केस जो है वो बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड है तो मैं आपको कॉल ज़रूर करूँगा। धन्यवाद।